जय हिंद दोस्तों, मैं दीपक सर आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ Class-10th या Class-12th के लिए physics का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर। ठीक है, तो चलिए देखते हैं प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में पहला अंतर बताया गया है कि इसके परिमाण और दिशा दोनों समय के साथ आवर्ती रूप से निरंतर बदलते रहते हैं। और इसमें बताया गया है कि इसकी दिशा नियत रहती है, परिमाण बदले या न बदले। इसमें बताया गया है दो नंबर कि यह धारा केवल ऊष्मीय प्रभाव प्रदर्शित करती है, रासायनिक तथा चुंबकीय प्रभाव प्रदर्शित नहीं करते हैं। इसमें बताया गया है कि यह धारा ऊष्मीय, रासायनिक तथा चुंबकीय प्रभाव तीनों प्रदर्शित करते हैं। आगे है तीसरा कि इस धारा के मापांक यंत्र धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं और इसमें बताया गया है कि इस धारा के मापांक यंत्र धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित हैं। अगला बताया गया कि इसमें ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जा सकता है, इसमें ट्रांसफार्मर का उपयोग नहीं किया जा सकता है। और लास्ट बताया गया है कि यह, अ, समान वोल्टता की प्रत्यावर्ती धारा दिष्ट धारा से अधिक खतरनाक है और समान वोल्टता की दिष्ट धारा प्रत्यावर्ती धारा से कम खतरनाक है। ठीक है, तो ये रहा आपका प्यारा सा प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर। इसी तरह से आपको एग्जाम हॉल में लिखना है।